Hello friends, ये देखिए आज मैं लेके आया आपके लिए ये हार्ट शेप डिज़ाइन। बहुत ही प्यारी डिज़ाइन है। बच्चों के स्वेटर में, लेडीज श्रग, jacket, कार्डिगन, किसी में भी ये डिज़ाइन बहुत अच्छी लगती है और आप इसे किसी भी कलर में बना सकते हैं। देखिए इस तरह से ये उभर के सामने आती है। आप देख सकते हैं, ये मैं इसे फैला के दिखा रही हूँ। बहुत प्यारा पैटर्न है और बहुत आसान है और इस पैटर्न के साथ आपको बॉर्डर की ज़रूरत नहीं है, आप इसे डायरेक्ट भी डाल सकती हैं। और फ्रेंड देखिए, ये मैंने फ्रॉक बनाई है, इसमें नीचे फ्रिल है। अगर आपको ये फ्रिल सीखनी होगी तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगी, आप उसमें इस पैटर्न को सीख सकते हैं। ये बच्चों के फ्रॉक के लिए स्पेशली फ्रिल है। तो चलिए हम अपनी डिज़ाइन शुरू करते हैं। ये देखिए मैंने एक पैटर्न बना रखा है और दूसरा पैटर्न मैं आपको बताऊंगी। सिर्फ दो ही सिलाइयों का ये पैटर्न है और फंदे डालने के तुरंत बाद आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए हमें इवन नंबर में फंदे चाहिए। अब देखिए पहला फंदा जो है उसे तो हम सीधा बुन लेंगे, फिर इसके बाद सारे फंदों को हम लपेट के बुनेंगे। ये देखिए इस तरह से लपेट के थोड़ा टाइटली बुनेंगे इस तरह से। सारे फंदों को इसी तरह से बुन लेंगे। ये देखिए लास्ट वाला फंदा है। अब एक फंदा जो लास्ट में बचेगा उसे हमें सीधा बुनना है, उसे हमें बिना लपेटे ही बुनना है। देखिए रो फर्स्ट कंप्लीट हो गई। रो सेकेंड साइड से भी हम सीधा ही बुनेंगे। पहला फंदा हम सीधा बुन लेंगे। इसके बाद हम दो फंदों को खोलेंगे। देखिए एक और ये दो, दो फंदे हमने खोले, इसे वापस सिलाई में डालेंगे और पहले फंदे में सिलाई ऐसे इंसर्ट करके जो सेकंड वाला फंदा है उसे हम इस तरह से बुनेंगे और बुनने के बाद इस फंदे को हम गिरा देंगे और थोड़ा इस तरह से खींच लेंगे ताकि ये जो फंदा गिरा है सेट हो जाए। फिर अगले फंदे को भी हम सीधा इस तरह से बुन लेंगे। फिर देखिए दो फंदों को हम ऐसे खींचेंगे, खोल दिया। अब इसके बाद इसे फिर सिलाई में ट्रांसफ़र करेंगे। पहले फंदे में सिलाई डाल के दूसरे फंदे को बुनेंगे इस तरह से देखिए, और ये पहला फंदा बाद में। फिर से देख लीजिए, दो फंदों को हम खोलेंगे, वापस सिलाई में पीछे डालेंगे। पहले फंदे में से सिलाई डाल के दूसरे फंदे को हम बाहर लेकर इस तरह से बुनेंगे और दूसरे फंदे को पहले गिरा देंगे। फिर जो पहला फंदा है इसे हम बाद में बुनेंगे। इसी तरह हमें ये रो कंप्लीट करनी है।
ये देखिए हम लास्ट में हैं, फिर से दो फंदों को खोला हमने, पहले फंदे में सिलाई इंसर्ट करके दूसरे फंदे को बाहर लेके इस तरह से बुनेंगे और इसे गिरा देंगे। इसे सिलाई में रखते हुए आपको दूसरा फंदा नहीं बुनना है। फिर दूसरा फंदा ऐसे बुन लेंगे और ये जो लास्ट वाला फंदा है इसे हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए ये डिज़ाइन उभर के सामने आ गई है, बन गई है। तो इन्हीं दो सिलाइयों को रिपीट करके प्यारा सा पैटर्न आप बना सकते हैं, जैसे कि इस स्वेटर में बना है। ये देख सकते हैं आप, बनने के बाद इसका लुक इस तरह से आता है। बहुत ही प्यारा पैटर्न है, इस पैटर्न को बनाइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.